Hey Guys, कैसे हो आप सब। I hope आप सब मस्त होगे। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड किस तरीके से डार्क ब्लैक में कन्वर्ट कर सकते हो। गाइस आप लोगों ने अपने इंस्टाग्राम के अंदर देखा होगा काफी सारे लोगों की वीडियो में उनका जो बैकग्राउंड होता है वो पूरा डार्क ब्लैक होता है, लेकिन गाइस वो जो अपनी वीडियो को शूट करते हैं वो ब्लैक पर्दे के आगे शूट करते हैं। लेकिन काफी सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके पास ये सारी सुविधाएं नहीं होती, तो भाई उनके लिए ये वीडियो है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड किस तरीके से वन क्लिक में चेंज कर सकते हो। आप अपनी वीडियो को कहीं पर भी शूट किए होगे लेकिन फिर भी आप उस वीडियो का बैकग्राउंड वन क्लिक में बदल सकते हो। गाइज मैंने इस टॉपिक पर काफी सारी वीडियोस अपलोड कर दी है, लेकिन अभी भी मुझे उस वीडियो का कमेंट आता है कि भाई अच्छे से नहीं हो पा रहा है, मतलब काफी सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन गाइज इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, वीडियो में एंड तक बने रहना। बट उससे पहले गाइज अगर आप लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइज हम चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन पे और अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो गाइज हम आ चुके हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले गाइज यहाँ से आपको करना क्या होगा कि आप लोगों को अपना वीपीएन ऑन करना है। उसके बाद गाइज आप लोगों को अपना Capcut एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। गाइज अगर आपके पास Capcut एप्लीकेशन नहीं है तो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दिया है, जाके वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। बट उससे पहले वीडियो को देख लो, ठीक है। तो जैसे ही आप अपने Capcut एप्लीकेशन के अंदर आते हो तो सिंपल से यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना। और जैसे गाइज यहाँ पे आप लोग न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हो तो सिंपल से गाइज आपको ऊपर यहाँ पर देख सकते हो स्टॉक वीडियो का ऑप्शन दिखेगा। सिंपल से यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ से आप लोगों को अपना बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है, वो भी ब्लैक कलर का, ठीक है। ऊपर यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो इस पर मैं सिलेक्ट करूंगा और यहाँ से ऐड पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो जैसे गाइज मैं यहाँ पे इसको ऐड पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो गाइज हमारा जो ब्लैक कलर का बैकग्राउंड था वो आ चुका है। अभी गाइज लास्ट में हमें Capcut की तरफ से एक वाटर मार्क दे देता है, तो हम इसे क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। अभी गाइज जो इसकी लेंथ है ना इसको हम बढ़ा देंगे, ठीक है। इसको फिर भी नहीं तो 20 सेकंड तक बढ़ा देंगे। अब इतना करने के बाद गाइज अभी हमें क्या करना है कि हमें अपना जो ये वाला साइज़ है इसको हमें अपने इंस्टाग्राम के रील के साइज़ पे बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए गाइज हमें क्या करना होगा, इधर की तरफ थोड़ा सा स्वाइप करना है, यहाँ रेटियो का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। सिंपल से इस रेटियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ पे नाइन इस टू सिक्सटीन जो रेशियो है इसको सिलेक्ट करना और अपने इस ब्लैक बैकग्राउंड वाले लेयर पे क्लिक करना और दोनों फिंगर्स की मदद से कुछ इस तरीके से अपने बैकग्राउंड को पूरा जूम कर देना, ठीक है। जूम करने के बाद बस इतना करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, सिंपल से यहाँ पे जो ओवरले वाला ऑप्शन है सिंपल से इस ओवरले पे क्लिक करना, then add overlay वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। और गाइज यहाँ से आप लोगों को अब अपनी वीडियो को लेकर आनी है। अब आपकी वीडियो जहां पर भी शूट हुई हो, ठीक है, अब आउटडोर में इंडोर में जहां पर भी शूट हुई हो उस वीडियो को ले आना। जैसे कि देख सकते हो एक दूसरे जगह की वीडियो शूट हुई है, देख लो पीछे का बैकग्राउंड, ठीक है, दूसरा कलर है, लेकिन गाइज इसको हम ब्लैक बैकग्राउंड में बदलेंगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आता है हमारा वीडियो तो सबसे पहले हम दोनों फिंगर की मदद से ना कुछ इस तरीके से हम इसको जूम करेंगे, बोले तो फुल स्क्रीन पे डालेंगे, ठीक है।
डालने के बाद गाइज अब हमें क्या करना है कि अपने इस वीडियो का जो बैकग्राउंड है इसको रिमूव करना है। तो रिमूव किस तरीके से करना है, इसके लिए गाइज हमें क्या करना होगा, अपने वीडियो वाले लेयर पे क्लिक करना है। Then थोड़ा सा इधर की तरफ आना, यहाँ पर गाइज आपको क्या मिलेगा, कटआउट का ऑप्शन, ठीक है। कटआउट पर क्लिक करना। यहाँ पर गाइज आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। एक में तो आप गाइज जो बीच वाला है ये वाला, ठीक है, इसमें कस्टमाइज वाला, तो इसमें गाइज आप लोग मैनुअली अपने बैकग्राउंड को इरेज कर सकते हो। लेकिन गाइज आप लोगों को अगर बहुत ईजी प्रोसेस करना है वन क्लिक में, तो इसके लिए गाइज आपको रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करना। जैसे गाइज आप लोग रिमूव बैकग्राउंड पे आप लोग थोड़ा सा क्लिक करते हो, यहाँ पर देख सकते हो आपको दो ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को टर्न ऑफ कटआउट, ठीक है, इस पे क्लिक कर देना होगा। जैसे गाइज आप लोग इस पर क्लिक करते हो, आप लोग आप लोगों को ना थोड़ा सा वेट कर लेना होगा, ठीक है। और यहाँ पर गाइज अभी आप लोग वीडियो देखना कितना मस्त इसका जो बैकग्राउंड है वो इरेज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा गाइज हमारा ये लोडिंग ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा ये देख सकते हो, बहुत ही अच्छे से एकदम वो हो चुका है, हमारा जो बैकग्राउंड है वो ब्लैक कलर का बन चुका है। मैं इधर से इंस्टॉल इसलिए कर रहा था, मेरे को लगा शायद डाटा बंद है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगाया। बाकी आप लोगों का इंटरनेट जितना स्लो, जितना फास्ट होगा उतना जल्दी होगा, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। वन वीक में यहाँ पर देख सकते हो बैकग्राउंड चेंज हो चुका है। अभी सिंपल से हमें क्या करना है, नीचे से इसको हमें डन करना होगा। डन करने के बाद गाइस जहाँ तक हमारा जो बैकग्राउंड है वहाँ तक हम वीडियो को रखेंगे, बाकी का जो बैकग्राउंड है इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। मतलब जहाँ तक वीडियो है वहाँ तक बैकग्राउंड को रखेंगे, बाकी का पार्ट डिलीट कर देंगे। अब यहाँ पर देख सकते हो गाइस बैकग्राउंड तो चेंज हो गया है वीडियो का, लेकिन गाइस अभी रियलिस्टिक नहीं लग रहा है थोड़ा, ठीक है। तो रियलिस्टिक बनाने के लिए हमें क्या करना होगा गाइस, सिंपल से हमें क्या करना है, अपने बैकग्राउंड वाले लेयर पे क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं सिंपल से गाइस यहाँ पे एडजस्ट पे आ जाना है। एडजस्ट पे जैसे ही आते हैं गाइज यहाँ पे एक्सपोजर पे आना है, एक्सपोजर को बढ़ाना है कुछ इस तरीके से, ठीक है, आपको कुछ इस तरीके से, ताकि थोड़ा सा फेड आ जाए पीछे के बैकग्राउंड में, थोड़ा रियलिस्टिक लगे, ठीक है। इतना करने के बाद डन कर देना है यहाँ से। डन करने के बाद गाइज अभी जो है हमारा जो फोटो है, मतलब वीडियो जो है हमारा, इसमें थोड़ा ज़्यादा एक्सपोजर है, बोले तो ज़्यादा ही ब्राइट है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, अपनी वीडियो वाले लेयर पे क्लिक करेंगे, ठीक है। करने के बाद गाइज इधर की तरफ आएंगे और यहाँ पे एडजस्ट पे आ जाएंगे और थोड़ा सा गाइज हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्राइटनेस पे आके इसका जो ब्राइटनेस है वो थोड़ा सा डाउन कर देंगे, then done. अब यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल मैच हो गया है बैकग्राउंड से, यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से, ठीक है। अभी गाइज हमें करना क्या है, सिंपल से हमें थोड़ा सा लाइट इफेक्ट डालना है। आप लोगों ने देखा होगा सचिन वर्मा की वीडियो पे थोड़ा सा लाइट इफेक्ट होता है, तो उसको हमें क्रिएट करने के लिए सिंपल से ऐड ओवरले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे फोटो वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। और गाइज मैं आप लोगों को दो लाइट कलर की पीएनजी दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो टेलीग्राम पर भी मिले, मिल जाएगी आपको, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। अब जैसे इसको ऐड करोगे तो दोनों फिंगर की मदद से कुछ इस तरीके से आप इसको फुल स्क्रीन पे करना और थोड़ा सा इसको साइड में कुछ इस तरीके से सेट कर देना। Then इतना करने के बाद इसकी जो लेंथ है पूरा वीडियो के एंड तक ले जाना कुछ इस तरीके से, ठीक है। इतना करने के बाद गाइज अभी क्या करना है, थोड़ा सा आपको ना इधर की तरफ आना है और इसकी ओपेसिटी गाइज थोड़ा सा डाउन करनी है आपको, ठीक है। तो ओपेसिटी का जो यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा आपको थोड़ा, तो ओपेसिटी का कहाँ गया भाई, चलो बाद में कर लेंगे, पहले हम दूसरा वाला लाइट ऐड करते हैं। तो ऐड ओवरले पे फिर से हम क्लिक करते हैं, then यहाँ से ब्लू कलर का पीएनजी लेते हैं, ब्लू लाइट कलर का, ठीक है। और इसको भी दोनों फिंगर से कुछ इस तरीके से जूम करेंगे एंड इसको भी साइड में कुछ इस तरीके से ले जाएंगे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। इतना करने के बाद इसकी भी जो लेंथ है पूरा वीडियो के एंड तक रख देना होगा, कुछ इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हो, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से देख सकते हो यहाँ पर जो वीडियो है वो क्रिएट हो चुकी है। तो गाइज मुझे नहीं लगता कि इसमें थोड़ा सा इसका ओपेसिटी कम करना पड़ेगा, बल्कि हमें वीडियो वाले लेयर पे क्लिक करके ना थोड़ा सा हमें को इसका जो ब्राइटनेस है इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, because काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गया, ठीक है। तो इसको जैसा था वैसे ही कर देते हैं, हल्का सा और बढ़ा देते हैं कुछ इस तरीके से, then done. अब यहाँ पर देख सकते हो गाइस वीडियो का कितना मस्त तरीके से यहाँ पर देख सकते हो बैकग्राउंड इरेज हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी कमाल का लग रहा है, देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो इसी तरीके से गाइज आप भी अपनी वीडियो का बैकग्राउंड वन क्लिक में चेंज कर सकते हो। अब सिंपल से गाइज आपका यहाँ से सारा काम कंप्लीट हो गया। अभी इस एरो पे क्लिक करेंगे और इस एरो पे हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो वीडियो है हमारी गैलरी के अंदर सेव होना स्टार्ट हो जाएगी। तो वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर से बताना। बाकी हम मिलते हैं किसी ऐसी कमाल के इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइज जय हिंद जय भारत।